इस वीडियो में आप देखोगे 4 upcoming Maruti Suzuki Cars के बारे में तो चलिए शुरू करते है इस वीडियो को इस लिस्ट में सबसे पहले नंबर पर है Maruti Swift Hybrid तो Maruti Swift Hybrid को कंपनी ने सबसे पहले 2020 Auto Expo के दोरान पेश किया था जिसमें कमपणी ने 1.2 लिटर डूल जेट के 2LC पेट्रोल इंजन दिया है और ये इंजन 91 PS का पावर और 118 NM का टॉर्क जनेरेट करता है ये इंजन 10 किलोवाट इलेक्रिक मोटर के साथ आता है जिस वज़े से हमें इस कार में अच्छा मालिज देखने मिल जाएगा और ये कार पूरी तरह से इलेक्रिक मोट पर भी कुछ किलोमीटर तक के दूरी तेर कर सकती है मारुति स्विफ्ट हाइब्रेट के एक्सपेक्टेट लांच डेटर प्रैस के बात की जाए तो उमिद है कि कमपणी इस साल के आकरी तक या फिर आगले साल के शुरुवत में इस कार को लांच करेगी इस लिस्ट में नमबर दो पर है मारुति वैगनर इलेक्रिक तो मारूतिय सुजुकी अपनी पहली इलेक्टिक वहिकल को भारते बाजर में इस साल के आन तक या फिर अगले साल की शुरुवत में लॉंच कर सकती है कमपनी की ये पहली इलेक्टिक कार वैगनर के आदार पर होगी और इस गाड़ी के पहले से ही पचास प्रोटोटाइप मॉडल की अलग-अलग मोसम और इलाकों में टेस्टिक हो चुकी है हलाकि कमपनी ने इसके लॉंच में थोड़ी देरी जरूर की है लेकिन कमपनी इसे जल ही भारते बाजार में उतार सकती है नमब तीन पर है मारूती सुजुकी जीमनी भारत में सुजुकी जीमनी को 1.2 लिटर पेट्रोल इंजन के साथ लॉंच किया जा सकता है जो कि मारूती सुजुकी की स्विफ्ट और डिजायर के साथ और भी कई कारों में एविलेबल है इसके अलावा इस छोटी SUV में कमपनी अल्टो के 10 में मिलने वाली 1 लिटर पेट्रोल इंजन भी दे सकती है जीमनी के इंजन BS6 नॉम्स के साथ आएगी इस लिस्ट में नमब चार पर है मारूती सुजुकी सॉलियो मारूती सुजुकी सॉलियो भारत में 1.2 लिटर 4 सिलिंडर पेट्रोल इंजन के साथ आ सकती है जो कि 91 PS का पावर और 118 न्यूटन पर मिटर का टॉर्क जनरेट करती है सुजुकी सॉलियो में हाइटेक प्लैटफॉर्म है जो कि मारूती सुजुकी स्विफ्ट के लेटेस्ट वर्जिन में दिया गया है लेकिन मारूती वैगनर के 7 सीटर मॉडल को इस प्लैटफॉर्म पर नहीं उतर जा सकता है क्योंकि इस से गाड़ी कीमत बढ़ जाएगी इस लिस्ट में नमबर 5 पर है मारूती सुजुकी फीचरो ई तो इस कार का इंटिरियर के बात करतो इस कार में हमें काफे मॉडल इंटिरियर देखने मिलेगा इस कार के डैशबॉर्ड पर बड़ी स्क्रीन दी गई है फीचर स्टिक स्टिरिंग के आगे डिस्पले दिया गया है जिसमें हमें ड्राइवर और इंटिरियर के लिए कंट्रोल से दिये गए है इस कुप स्टाइल SUV में एंबियेंट लाइटिंग भी मिलेगी इस कंसेप कार को 4 सीटर आप्शन में पेश किया गया है इस कार का एक्सपेक्टेट लाउंच डेट अराउंड 2022 और एक्सपेक्टेट प्राइस 15 लैक्स के रिजमें हमें देखने मिल जाएगा